दोस्तों, अगर आप भी YouTube पर वीडियोस देखने के लिए एड ब्लॉकर का यूज़ करते हैं ताकि आपको विदाउट एड्स वीडियो देखने को मिले, तो YouTube आपके वीडियो प्लेयर को ब्लॉक कर सकता है। दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल MJ Tech में, मैं हूं आपका होस्ट सुरेंद्र। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि YouTube की ये नई पॉलिसी क्या है जिसमें वो आपके वीडियो प्लेयर को ब्लॉक कर सकता है एड ब्लॉकर यूज करने के लिए। तो दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि YouTube पर जब भी आप कोई वीडियो प्ले करते हैं तो उसमें कुछ एड्स आती हैं। इन्हीं एड्स से जो है YouTube और जो क्रिएटर है वो अर्निंग करते हैं। जो भी इन एड्स से रेवेन्यू होता है वो क्रिएटर और YouTube में शेयर हो जाता है। जैसे कि इस वीडियो में एक मेरी वीडियो है, इसमें आप देख सकते हैं कि एड है। मैं इसको प्ले करके आपको बताता हूँ।
Nainesh Verma grew his manufacturing business after attending
तो यहाँ पर आप इस ऐड को स्किप भी कर सकते हैं।
Entrepreneur to Wealthpreneur Challenge workshop. Not just that.
तो पहले क्या होता था कि हमें यहाँ पर सिर्फ एक ही ऐड देखने को मिलती थी, बट YouTube की पॉलिसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर अभी दो ऐड शो होती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्ले के बटन के ऊपर एड वन ऑफ the two, तो मतलब यहाँ पर जो फर्स्ट ऐड है वो चल रही है, दूसरी ऐड इसके बाद चलेगी रेगुलर। तो अगर आप इस ऐड को नहीं देखना चाहते हैं वीडियो में तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अगर आप वीडियोस में ये एड्स नहीं देखना चाहते हैं तो आप यूट्यूब प्रीमियम की जो सर्विस है वो ले सकते हैं। उसके कोई मंथली चार्जेस होते हैं। तो youtube premium Service को परचेज करने के लिए आपको जो मंथली है वो 129 समथिंग पे करने होंगे। इसके जो सब्सक्रिप्शन प्लान यहीं से स्टार्ट होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एनुअली फैमिली और स्टूडेंट मेंबरशिप प्लान्स भी हैं, वो भी आप परचेज कर सकते हैं। तो youtube premium Service को परचेज करने के बाद आप जो YouTube पर विदाउट एड्स जो वीडियोज़ हैं उनको एक्सपीरियंस कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं। चाहे आप वीडियोज़ को मोबाइल पर देख रहे हो चाहे डेस्कटॉप पर देख रहे हो। तो youtube premium Service को परचेज करने के बाद आपको जो वीडियोज़ हैं उनको जहाँ पर डाउनलोड भी कर सकते हैं, जब ऑफलाइन हो तो उनको देख सकते हैं। तो यूट्यूब प्रीमियम की सर्विस लेने के बाद आपकी जो यूट्यूब की वीडियोज़ हैं वो बैकग्राउंड में प्ले होती रहती है अगर आप कोई अदर ऐप अपने मोबाइल पर ओपन करते हैं। तो इसके अलावा youtube premium Service को परचेज करने के बाद आपको जो YouTube music premium service है वो भी मिलती है, जहां पर आप एड फ्री म्यूजिक सुन सकते हैं। और ये सर्विस आपको मोबाइल और डेस्कटॉप पर दोनों पर मिलेगी। बट दोस्तों, अगर आप यूट्यूब प्रीमियम की सर्विस जो है वो परचेज नहीं करते हैं और यूट्यूब पर विदाउट एड्स वीडियो देखने के लिए एड ब्लॉकर्स का यूज करते हैं तो यूट्यूब आने वाले समय में यूट्यूब पर आपका जो वीडियो प्लेयर है उसको ब्लॉक कर सकता है। दोस्तों, आने वाले समय में यूट्यूब का ये बहुत ही बड़ा अपडेट होने वाला है, क्योंकि कुछ यूजर्स ऐसे हैं यूट्यूब पर विदाउट एड्स वीडियो देखने के लिए वो एड ब्लॉकर्स का यूज करते हैं, जिससे कि क्या होता है कि यूट्यूब पर जो वीडियोस हैं वहां पर एड्स नहीं दिखाई देती हैं, जो कि यूट्यूब की पॉलिसीज के अकॉर्डिंग नहीं है। यूट्यूब का जो सारा सिस्टम है वो इन्हीं एड्स पर बेस्ड है। जो एडवर्टाइजर्स हैं वो यूट्यूब की वीडियोस पर एड्स दिखाते हैं जो उनके कंपेटेबल होती हैं, और इन्हीं एड्स से जो क्रिएटर है और यूट्यूब है उनको जो रेवेन्यू का शेयर मिलता है। तो दोस्तों, हो सकता है कि आने वाले समय में यूट्यूब अपने प्लेटफॉर्म पर Three strike Policy लेकर आए उन लोगों के लिए जो यूट्यूब पर विदाउट एड्स वीडियो देखने के लिए एड ब्लॉकर्स का यूज करते हैं। चलिए आगे बात करते हैं कि इस पॉलिसी में होगा क्या। दोस्तों, रेडिट के प्लेटफॉर्म पर एक यूजर ने एक स्क्रीनशॉट पोस्ट किया है। उस यूजर के अनुसार 3 वीडियोस देखने के बाद जो है यूट्यूब ने उनका वीडियो प्लेयर ब्लॉक कर दिया, क्योंकि वो अपने ब्राउजर पर YouTube का यूज़ करते हुए एड ब्लॉकर का यूज़ कर रहे थे। तो अगर आप इस स्क्रीनशॉट को देखें ध्यान से तो ये एक YouTube की ओर से एक वार्निंग मैसेज दिखाई दे रहा है, जैसे कि कोई यूज़र अगर अपने ब्राउज़र पर YouTube को देखते हुए और एड ब्लॉकर का यूज़ कर रहा है तो यहाँ पर उसको YouTube की ओर से एक यहाँ पर एक वार्निंग मैसेज आता है, video player will be blocked after 3 videos। Means कि अगर आप अपने YouTube platform पर YouTube की वीडियोज़ देखते हुए एड ब्लॉकर का यूज़ करते हैं तो 3 वीडियोस देखने के बाद जो है YouTube का जो वीडियो प्लेयर है वो ब्लॉक कर दिया जाएगा YouTube की ओर से। तो नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 बटन भी दिखाई दे रहे हैं। तो YouTube का यहाँ पर कहना है कि आप यहाँ पर इससे बचने के लिए यहाँ पर जो YouTube की एड्स है उसको अलाउ कर सकते हैं, अदरवाइज आप जो YouTube premium की सर्विस होती है उसको परचेज कर सकते हैं। एड ब्लॉकर को फेस करने के लिए, कम्बाट करने के लिए YouTube की ओर से एक ये बहुत ही बड़ा अपडेट है जिससे कि वो YouTube के प्लेटफॉर्म पर आपके वीडियो प्लेयर को ब्लॉक कर सकता है अगर आप अपने YouTube platform पर वीडियोस को देखते हुए एड ब्लॉकर का यूज़ करते हैं। तो होप करता हूं दोस्तों आपको YouTube का ये अपडेट अच्छा लगा होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करना ना भूलें। चैनल पर दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, तभी आपको जो मेरी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन है वो मिलेंगी। Thanks for watching this video again.